राची के ओर मांची में इस्तित बिर्सा जैवे कुद्ध्यान में बागिन ने एक युवक को अपना शिकार बना लिया है दरसल पार्क घूमने के दोरान एक युवक बागिन के बाड़े में गिर गया जिसके बाद बागिन ने 30 साल के इस युवक को मार डाला इस घटना के बाद पार्क में अफरा तफ्री मच गई पूचना पर पुलिस मौके पर पहुची और युवक के शफ को बाड़े से निकाल लगया पार करमचारी के मुताबिक जिस बागिन ने युवक पर हमला किया उसका नाम अनुष्का है जैसे ही युवक बाड़े में गिरा बागिन ने उस पर हमला बोल दिया गला काट दिया इससे युवक की मौत हो गई फिलहाल मुरितर की पहचान नहीं हो पाई है, साथ ही पुलिस जाज कर रही है कि युवक्य से पाड़े में गिर गया आपको बता दें कि पेरसा जैवे को द्यान में नवंबर 2018 में रामू नाम के हाथी ने महावत महेंद्र को पटक पटक कर मार डाला था महेंद्र ने रामू हाथी की 12 सालों तक देख भाल की थी निउस टेस्क